आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है सामान्यतः एक एस्कस में कितने एस्कोस्पोर बनते हैं? आइए देखते हैं। एस्कोमाइसिटीज एस्कोमाइसिटीज कवक वर्ग में जब लैंगिक जनन होता है तो उसमें जो है एस्कस बीजाणु बनते हैं। इसमें लैंगिक जनन जो होता है वह सोमैटोगैमी द्वारा होता है, सोमैटोगैमी के द्वारा लैंगिक जनन होता है। इसमें जो है दो हाइफी, इसे जो है कवक जाल या फिर माइसीलियम कहते हैं, माइसीलियम माइसीलियम इस तरीके से जब पास आते हैं तो ये आपस में इस तरीके से मिल जाते हैं। मिलने के बाद जो ये बीच का कोशिका का दीवार है वह खत्म हो जाता है और उसके बाद जो है ये जो केंद्रक होंगे वह एक पास आ जाएँगे और आने के बाद जो है ये कहलाएँगे डाई कैरियन। उसके बाद जो है क्या होगा, ये इस तरीके से इसकी दीवार जो है बाहर आ जाएगी और जो है इसे कहेंगे फिर जब ये बाहर आ जाएगा तो इसे कहेंगे एस्कोजीनस हाइफी। और इसमें जो है इसमें फिर क्या होगा, ये जो एस्कोजीनस हाइफी है उसके अंदर ये जो दो केंद्रक हैं वो आ जाएँगे और आपस में आके मिल जाएँगे, फ्यूज कर जाएँगे। फ्यूज करने के बाद ये हो जाएँगे द्विगुणित केंद्रक, द्विगुणित केंद्रक हो जाएँगे। फिर इसमें अर्धसूत्री विभाजन होगा, विभाजन के फलस्वरूप क्या होगा? जो द्विगुणित केंद्रक होंगे, वह चार एस्कोस्पोर बना लेंगे। एस्को स्पोर बना लेंगे। और फिर जो होगा, ये समसूत्री विभाजन होगा। विभाजन, उससे जो है, एक एस्कोस्पोर से दो बन जाएँगे, यानी कि इससे आठ एस्कोस्पोर का निर्माण हो जाएगा। आठ एस्कोस्पोर का निर्माण हो जाएगा, फिर जो इसमें जर्मिनेशन होगा और जर्मिनेशन से नया कवक बन जाएगा। अब आइए प्रश्न देखते हैं। सामान्यतः एक एस्कस में कितने एस्कोस्पोर बनते हैं? चार तो चार नहीं बनते हैं। ये जब अर्धसूत्री विभाजन होता है, तब चार एस्कोस्पोर बनता है, लेकिन जब समसूत्री विभाजन उसमें हो जाता है तो ये आठ हो जाते हैं तो विकल्प दूसरा सही हो जाएगा और सब गलत हो जाएँगे। तो आशा करते हैं इस प्रश्न का उत्तर आपको स्पष्ट हो गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।